Hello बच्चों, स्वागत है आपका अपने चैनल TAIYARI JEET में। आज हम देखने वाले हैं एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका संस्कृत कक्षा 6 2023-24 में जो आपको भरने के लिए मिली हुई है नई पुस्तक, उसके हम पहले पाठ का हल देखने वाले हैं जिसका नाम है शब्द परिचय। यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, जिससे कि आपको सबसे पहले वीडियो मिल सके। तो चित्र इस प्रकार से होने वाला है किताब का, तो इस प्रकार से आपको किताब दिखने वाली है। तो इस प्रकार से ये नई किताब आपको दिखने वाली है। इसके हम पहले पार्ट का हल देखने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इस प्रकार से चित्र आपको दिखेगा इसका। जब जैसे ही आप पुस्तक खोलेंगे तो पहला पार्ट हमारा इस प्रकार से दिखाई देगा आपको। तो यहाँ पर ये दिया गया है पहला पार्ट हमारा, जिसका नाम है आपका यहाँ पर प्रथम पाठा शब्द परिचय। तो इसको देखने वाले हैं। तो आइए पहला प्रश्न देखते हैं क्या दिया गया है। तो ये रहा हमारा पहला प्रश्न जो कि आपका यहाँ पर दिया गया है। तो क्या लिखा है, बहुविकल्पीय प्रश्न। तो देखिए यहाँ पर लिखा प्रथम लिखा है प्रश्न, अमरम शब्दस्य वर्ण विच्छेदः भवति, अम्र का वर्ण विक्षेपण क्या होगा। तो ऑप्शन दिया है पहला, दूसरा या फिर तीसरा या चौथा। तो इसका आपको सही आंसर लगा लेना है ऑप्शन नंबर 2, यानी ये वाला, ये आपका सही है। पहले का हमारा ऑप्शन नंबर 2 सही है। इसके बाद अगले क्वेश्चन में चलेंगे। तो ये रहा हमारा प्रश्न नंबर 2। तो इसमें क्या दिया है देखेंगे। इसमें लिखा है प्रश्न नंबर 2, मयूरः हिंदी भाषायां भवति, यानी मयूर का हिंदी क्या होता है। तो ऑप्शन है मोर, घोड़ा, तोता या फिर बकरी। तो इसका सही आंसर लगाएंगे आप ऑप्शन नंबर 1, मयूर का मतलब होता है मोर। और यहाँ पर नीचे वाली लाइन में आपको लिख देना है इस प्रकार से मोर। इसके बाद क्वेश्चन नंबर अगला चलते हैं 3 पर। तो ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर 3। तो क्या दिया गया है देखेंगे। तो यहाँ पर लिखा है निर्देशः एक पदम, यहाँ पर एक पदेन उत्तर लिखत, यानी एक पद में उत्तर लिखने हैं इन सब की। तो देखिए क्या लिखा है इसमें, प्रश्न नंबर 3 है स्वर वर्णेषु प्रथमा वर्णः का अस्ति, यानी स्वरों में सबसे पहले नंबर पर कौन आता है। तो स्वर आपके होते हैं छोटा आ से लेकर यहाँ पर औ तक। तो पहले नंबर पर आप देखेंगे तो यहाँ पर छोटा आ आता है, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा इसका छोटा आ। इसके बाद देखेंगे अगला क्वेश्चन क्या लिखा है। क्वेश्चन 4 दिया गया है, ऋषि वर्णस्य प्रयोगम कृत्वा को अपि एकम शब्दम लिखत, यानी ऋषि का प्रयोग करके आपको एक शब्द लिखना है। तो देखिए, तो हमने लिख दिया यहाँ पर ऋषि। इसके अलावा आप यहाँ पर ऋतु भी लिख सकते हैं। तो इस प्रकार से तो ये भी आपका ऋषि शब्द से बनने वाला शब्द हो जाएगा ऋतु। तो दोनों में से आप ये कोई लिख सकते हैं।
इसके बाद क्वेश्चन नंबर पाँचवा देखते हैं। तो पाँचवें वाले में आप किस प्रकार से भरेंगे, तो यहाँ पर लिखा है पाँचवा, व्यंजन वर्णेषु चतुर्थ वर्णः का अस्ति, यानी व्यंजन आपके जो कहाँ से होते हैं, का कबूतर से लेकर होते हैं ज्ञा ज्ञानी तक। उसमें आपको चौथे नंबर पर आने वाले वर्णों को लिखना है इस वाली लाइन में। तो देखिए किस प्रकार से आपको ढूंढना है। तो यहाँ पर जिस प्रकार से आप का कबूतर से लिखेंगे, का कबूतर, खा खरगोश, गा गमला और घा घड़ी। तो चौथे नंबर पर आपका यहाँ पर जो शब्द आने वाला है वो है घा घड़ी। तो पहले में आएगा घा घड़ी, तो हमने पहला लिख दिया। इसके बाद लिखेंगे फिर चार चम्मच की लाइन, तो चा, छा, जा और झा झंडा। तो ये चौथे नंबर पर इसमें क्या आ रहा है, झा झंडा। तो इस प्रकार से आपको सभी लाइनें लिखनी है। यहाँ पर टा टमाटर की, फिर टा टमाटर के बाद ता तरबूज, इस प्रकार से लाइनें लिखनी है और उसमें चौथे नंबर पर जो वर्ण आने वाला है उसे लिखना है। तो आपको ये वर्ण मिलेंगे, कौन कौन से मिलेंगे, घाघड़ी, झा झंडा, ढा ढक्कन, धा धनुष और भा भालू। अगले क्वेश्चन को देखते हैं क्या दिया है छठवां। तो ये दिया गया है क्वेश्चन नंबर छः। क्या लिखा है इसमें देखेंगे, व्यंजन वर्णेषु अंतिम व्यंजन वर्ण का अस्ति। तो लास्ट में कौन कौन से व्यंजन आते हैं इन वाली लाइन में, जैसे का कबूतर की लाइन लिखेंगे तो इसमें का, खा, गा, घा और लास्ट में आपका आएगा अड़ा। तो ये लास्ट वाले अड़ा ही लिखने हैं आपको सभी में। तो देखिए इसमें ये वाला आएगा, दूसरे वाले में अड़ा, ये तीसरे वाले का, ये चौथे वाले में, ये पांचवें वाले में, पाँचवें नंबर पर आने हैं। यहाँ पर लिखा अंतिम, अंतिम मतलब होता है पांचवा वर्ण। तो पांचवें वर्ण आपके होने वाले हैं ये अड़ा, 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 ना और माँ मछली। आशा ही समझ में आया होगा। अगले क्वेश्चन को देखते हैं बच्चों। अगला क्वेश्चन ये दिया गया है, तो क्वेश्चन नंबर ये है हमारा सातवां। तो देखिए क्या दिया है, एक वाक्य में उत्तर लिखत, तो एक वाक्य में उत्तर लिखना है। तो क्वेश्चन नंबर सात में दिया है पंच पशुनाम नामानी लिखत, यानी पांच पशुओं के नाम लिखने हैं। तो पहला हमारा अश्वा यानी ऊँट, दूसरा है उष्ट्रा यानी यहाँ पर अश्व, सॉरी फ्रेंड, पहला है अश्वा यानी घोड़ा, दूसरा है उष्ट्रा यानी ऊँट, एड़ा यानी भेड़, यहाँ पर एड़ा, इसके बाद है भालुका और इसके बाद है सस्का। तो ये आपके पशुओं के नाम हो चुके हैं। इसके बाद लिखा है क्वेश्चन नंबर आठ, अधो लिखत व्यंजनानि क्रम अनुसारम स्थापत, यानी इन वर्णों को आपको क्रम से लगाना है। तो पहले नंबर पर हमारा क्या आएगा इसमें, का कबूतर, फिर खा खरगोश, गा गमला, घा घड़ी और अड़ा खाली। इस प्रकार से आपको लाइन से लगा लेने हैं जिस प्रकार से पहाड़े में आते हैं। तो ये आप कर लेंगे।
इसके बाद क्वेश्चन नंबर हम देखेंगे नौवां। तो नौवां क्या दिया है देखिए, तो इसमें क्या दिया गया है यहाँ पर देखें तो यहाँ पर लिखा है कि संयुक्त व्यंजनानि सन्ति। संयुक्त व्यंजन कौन से होते हैं? तो छत्र, ज्ञा और श्री, ये आपके संयुक्त व्यंजन होते हैं। तो आप ये लिख लेंगे। इसके बाद अगले क्वेश्चन को देखते हैं क्या दिया गया है। तो ये रहा क्वेश्चन नंबर हमारा दस। तो यहाँ पर लिखा है पाठ्य पुस्तकानि अनुसरणे के के स्वराः सन्ति। तो यहाँ पर कौन कौन से स्वर होते हैं, तो स्वरों को लिखना है। तो छोटा आ से लेकर हमने बताया था कहाँ तक आते हैं, औ तक। तो छोटा, बड़ा, छोटी, बड़ी, छोटा ऊ, बड़ा ऊ, ऋषि, ए, ऐ, ओ, औ। तो ये आपके स्वर होते हैं। छोटा आ से लेकर औ तक स्वर होते हैं और का कबूतर से लेकर ज्ञा ज्ञानी तक आपके व्यंजन होते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये दसवां क्वेश्चन का आंसर था। तो ये रहा हमारा ग्यारहवां क्वेश्चन। तो इसमें क्या लिखा है देखेंगे। तो देखिए क्या दिया गया है, अधोलिखित शब्दानाम अग्रे स्वर, यहाँ पर लिखना है ह्रस्व दीर्घ स्वर वर्णानुसु, और यहाँ पर लिखना है आपको पृथक पृथक लेखनम कुर्तः। यहाँ पर दिए गए हैं अश्वः, आचार्य, अमरम, इष्टिका, अजा, इक्षु, ईश्वरः, उष्ट्रा, उल्लुका, इत्र, रक्षा और यहाँ पर इंद्र। इनको हमें यहाँ पर लिखना है ह्रस्व स्वर और दीर्घ स्वर में। तो ह्रस्व स्वर में आपको जो जो अक्षर लिखने हैं वो कौन से स्टार्ट होंगे, इसमें आएंगे छोटा आ, छोटी ई और छोटा उ। इनसे स्टार्ट होने वाले शब्द आएंगे और इसमें इसके अलावा जो भी शब्द आएंगे वो सब इसमें आएंगे। तो देखिए इसमें छोटा आ से स्टार्ट आने वाला एक आपका है अश्व, ये यहाँ से छांटना है। तो ये है छोटा आ वाला। इसके बाद ये छोटी ई वाला है, ये भी छोटा आ वाला है। तो यहाँ पर टिक लगा देते हैं, ये छोटा आ, ये भी आपका छोटी ई, ये छोटा आ है, ये छोटी ई है। इसके बाद ये छोटा ऊ, छोटी ई, और यहाँ पर ये हो जाएगा ऋषि, और यहाँ पर ये इंद्र। तो ये सब आपको इस वाले में लिखने हैं। इस वाले में छोटी ह्रस्व मतलब होता है छोटे अक्षर, जैसे कि छोटा आ बता दिया, छोटी ई, छोटा ऊ, और यहाँ पर ऋषि भी आता है इसी में। तो ये चार अक्षर आपके ह्रस्व में आएंगे, इसके बाद पूरे सभी दीर्घ में आ जाएंगे। तो इस प्रकार से आप लाइनों को यहाँ पर कंप्लीट कर लेंगे। इसके बाद प्रश्न देखेंगे अगला बारहवां बच्चों क्या दिया गया है। तो ये दिए गए हैं हमारे क्वेश्चन नंबर बारह। तो इसमें क्या करना है देखिए, यहाँ पर लिखा है व्यंजन शब्दानाम क्रमेण स्थापित, मतलब कि यहाँ पर ये वर्ण दिए गए हैं, इनको हमें क्रम से लगाना है। ये पहली लाइन, दूसरी, तीसरी, चौथी और पांचवी, इनको क्रम से लगाना है, यानी पहले कौन आएगा इसके बाद कौन सा आएगा। तो देखिए किस प्रकार से लगाना है।
तो यहाँ पर दिया गया है, यहाँ से देखेंगे। तो पहले आपके इसको लाइन को लगाएंगे। तो देखिए पहले नंबर पे क्या आएगा इनमें से, तो पहले आएगा हमारा खा खरगोश, छोटा बड़ा में कौन आता है, खा खरगोश, फिर आता है अड़ा, फिर आता है चा, ठा और था खरगोश। तो ये आपके इस प्रकार से आपको लाइनों में लगा लेना है पहाड़े के हिसाब से, तो ये आपके लग जाएंगे। ठीक है, पहाड़े के हिसाब से आपको लगाना है कि पहाड़े में पहले कौन सा अक्षर आता है इन सभी में से। तो पहले इन सभी में आता है हमारा खा खरगोश, फिर आता है अणा, फिर आएगा उसके बाद चा चम्मच वाली लाइन, फिर ठा ठटेरा आएगा और फिर आएगा अगली वाली लाइन में था थर्मस। इसी प्रकार दूसरी वाली लाइन में लगाएंगे तो का, फिर का के बाद फिर आएगी जा वाली लाइन, फिर या वाली आएगी और फिर दादा बोध वाली आएगी और फिर दादा बोध दोनों एक साथ में आ जाएंगे। इस वाली तीसरी वाली लाइन में आपका क्या आएगा, गा गमला, घाघड़ी, फिर उसके बाद अगली लाइन में छा, अड़ा और पा पतंग। इसी प्रकार से आपको ये लाइन से लगा लेने। आशा करते हैं कि आपको समझ में आया होगा। तो इसी प्रकार की वीडियो आपको यहाँ पर और यदि चाहिए तो कंप्लीट यहाँ पर इस वाले बॉक्स में आपको यहाँ पर एक यहाँ पर बॉक्स में आपको वीडियो दिखेगा। ठीक है, तो इस पर वीडियो दिखेगा या फिर यहाँ पर एक वो दिख रहा होगा आपको, एक लाइन आएगी ऐसी, उसी पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो वीडियो मिल जाएंगे। उस पर क्लिक करने पर आपको यहाँ पर इस पुस्तक का संपूर्ण हल मिल जाएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।